हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 के मोस्ट इम्पॉर्टेंट question को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए 100% आने वाले सवाल हैं। फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में जितने भी प्रश्न कराए जा रहे हैं उन्हीं सभी प्रश्नों में से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इन सभी प्रश्नों को आप ध्यान से देखें और समझने का प्रयास करें। फ्रेंड्स देखिए, आप सभी को पता है कि आपका 16 फरवरी से बोर्ड का एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज हम क्या करेंगे, गणित के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पे देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने यह पहला प्रश्न दिया गया है कि साइन ए बराबर चार बटा के पाँच है, तो टेन ए का मान ज्ञात करना है आपको। फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑप्शन है, जो ऑप्शन आपको सही लगे उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे कि देखिए यहाँ पे साइन ए का मान चार बटा के पाँच दिया है। तो देखिए साइन ए बराबर फार्मूला क्या होता है आपका, लंब बटा के कर्ण होता है, ठीक है, लंब बटा के कर्ण। और साइन ए का मान कितना दिया है, चार बटा के पाँच। देखिए आपको क्या करना है कि इस तरह आप एक समकोण त्रिभुज बनाइएगा, ठीक है, इस तरह आप क्या कीजिएगा, समकोण त्रिभुज बना लीजिएगा। इसमें लंब आपका क्या है कि मान लीजिए थीटा ये लेते हैं, यानी ए भुजा ए बी सी, यानी कि आपका लंब कितना होगा चार, ठीक है, और कर्ण कितना हो जाएगा पाँच। देखिए इस सवाल को लगाने के लिए पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, यानी क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर और प्लस लंब का स्क्वायर। देखिए कर्ण कितना यहाँ पे है, कर्ण आपका है पाँच, यानी पाँच का स्क्वायर करेंगे। आधार कितना आपका है पता करना है, ठीक है, आधार आपको पता करना है। और लंब क्या है आपका चार, यानी चार का स्क्वायर कर लेंगे। देखिए पाँच का स्क्वायर पच्चीस, यहाँ पे हो जाएगा आधार का स्क्वायर, चार का स्क्वायर सोलह। अब सोलह को पक्षांतर कर लीजिए, देखिए पच्चीस हो जाएगा, सोलह को पक्षांतर करें माइनस सोलह हो जाएगा, यानी आधार का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पच्चीस में सोलह घटाएंगे नौ होगा, और यहाँ पे हो जाएगा आपका आधार का स्क्वायर। स्क्वायर को हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का करणी लेंगे, अर्थात वर्गमूल निकालेंगे दोनों पक्षों का। देखिए यहाँ पे करणी लेंगे दोनों पक्षों का। देखिए नौ का वर्गमूल कितना होता है तीन, आधार दो बार है तो एक बार आधार लिख लेंगे, यानी आधार आ गया आपका तीन। देखिए फ्रेंड्स, जब भी इस प्रकार के त्रिकोणमितीय सवाल पूछे तो आपको इसी प्रकार लगाना है। अब देखिए आपको पूछ क्या रहा है, टेन ए का। देखिए टेन ए बराबर फार्मूला क्या होता है, टेन ए बराबर होता है आपका लंब बटा के आधार, ठीक है, लंब बटा के आधार। यहाँ लंब कितना आपका है फ्रेंड्स, लंब है चार, तो यहाँ पे रखेंगे चार। आधार कितना आया है तीन, यहाँ पे रखेंगे तीन, यानी कि आपका टेन ए का मान कितना आया चार बटा के तीन। यहाँ पे आप ऑप्शन में देख सकते हैं कि चार बटा के तीन कहाँ पे दिया है। देखिए आपका ये ऑप्शन सही है चार बटा के तीन, तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा चार बटा के तीन। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि इसी प्रकार सभी प्रश्नों को यहाँ पे हल करके आपको समझाएंगे कि किस प्रकार से इसका आंसर आएगा, ठीक है। चलिए दूसरे प्रश्न को यहाँ पे देखते हैं। देखिए दूसरा प्रश्न है आपके सामने, यदि समीकरण दो यक्स स्क्वायर माइनस आठ x plus c equal to zero के मूल बराबर हैं तो सी का मान ज्ञात करना है। फ्रेंड्स जब आपका मूल बराबर होता है तो मूल जब बराबर होता है तो इसका फार्मूला क्या होता है फ्रेंड्स, तो देखिए जब मूल बराबर होता है तो आपको देखिए मूल बराबर है, ठीक है, जब मूल बराबर होता है तो आपको फार्मूला लगाना है b square minus four a c equal to zero. आपको क्या लगाना है, b square minus four a c four a c equal to zero. अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है कि दो यक्स स्क्वायर माइनस आठ यक्स प्लस सी, यहाँ ए का मान कितना है दो, बी का मान माइनस आठ और सी का मान सी है। तो यहाँ पे यहाँ पे मान रख लेते हैं। देखिए कितना है, बी का मान यहाँ पे आपका है माइनस आठ, यानी माइनस आठ का स्क्वायर कर लेंगे माइनस फोर, ए का मान कितना है दो है, सी का मान ज्ञात करना है बराबर जीरो, ठीक है। देखिए माइनस आठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा चौंसठ, ठीक है, माइनस चार दूना क्या आठ, यानी आठ सी होगा बराबर जीरो। अब पक्षांतर कर लीजिए, देखिए यहाँ पे सोलह लिखेंगे, आठ सी को इधर पक्षांतर करेंगे आठ सी होगा। हमको सी का मान ज्ञात करना है ना फ्रेंड्स, तो यहाँ से क्या करें आठ को पक्षांतर कर लीजिए, देखिए चौंसठ बटा के आठ हो जाएगा बराबर सी होगा। देखिए भाग दे दीजिए, देखिए आठ के मान अट्ठा चौंसठ, यानी सी का मान कितना है फ्रेंड्स आठ। तो इसमें ऑप्शन में देखेंगे कि आपका आठ कहाँ पे दिया है, देखिए यहाँ पे आपका आठ दिया है, तो इस प्रश्न का सही जवाब आठ होगा। चलिए फ्रेंड्स अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है यहाँ पे तीसरे नंबर का कि बिंदु माइनस दो कामा छः और माइनस दो कामा दस को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक होंगे। फ्रेंड्स ये जितने भी प्रश्न लिए गए हैं आपके बोर्ड के एग्जाम में ये सभी प्रश्न पूछे गए हैं और आने वाले एग्जाम जैसे 2023 में आपको बोर्ड का एग्जाम स्टार्ट है तो उसमें भी यही सब प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए इस सवाल को देखते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे बिंदु दिया है आपका कितना दिया है माइनस दो कामा छः, ठीक है। अगला बिंदु है माइनस दो कामा दस, इसका मध्य बिंदु निकालना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होता है, ये यक्स वन होता है, ये वाई वन होता है, ये यक्स टू होता है, ये वाई टू होता है। मध्य बिंदु का फार्मूला होता है आपका, मध्य बिंदु ठीक है, मध्य बिंदु का क्या फार्मूला होता है, देखिए यहाँ पे मध्य बिंदु का फार्मूला होता है कि x one plus x two बटा के दो होता है, ठीक है, और कामा करके y one plus y two बटा के दो होता है, ये फार्मूला होता है। देखिए यहाँ पे रखते हैं यक्स वन का मान माइनस दो, यक्स टू का मान कितना है माइनस दो, तो माइनस दो रख लीजिए, बटा के दो कर लीजिए, कामा वाई वन का मान छः है, वाई टू का मान कितना है प्लस दस कर लीजिए, बटा के दो कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि माइनस माइनस पता है जोड़ते हैं तो माइनस चार बटा के दो हो जाएगा, कामा छः और दस कितना हो जाएगा सोलह बटा के दो। देखिए ये भाग देंगे माइनस दो होगा, ये भाग देंगे दो आठ सोलह। अब देखेंगे ऑप्शन में हमारा माइनस दो कामा आठ कहाँ पे है, जहाँ पे माइनस दो कामा आठ लिखा होगा वही आपका आंसर होगा। तो देखिए ये ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे माइनस दो कामा आठ है, तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ये। तो मध्य बिंदु के निर्देशांक का क्या होगा माइनस दो कामा आठ। फ्रेंड्स इसी प्रकार सभी प्रश्नों को आप लगाएं और प्रैक्टिस जरूर करें, ठीक है। फ्रेंड्स आपका चौथा नंबर का सवाल है कि एक लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल नाइन पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो उसके आधार का व्यास ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लंबवृत्तीय बेलन का आधार दिया है, तो देखिए बेलन पहले बना के आपको समझाते हैं। ये देखिए जैसे बेलन आपका है, ठीक है, ये बेलन है, इसमें इसके आधार का दिया है, ठीक है, इसमें क्या दिया है आधार का क्षेत्रफल। तो देखिए ये आधार क्या है, वृत्त के आकार का है, तो इसमें आधार का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आधार का क्षेत्रफल, बेलन के आधार का क्षेत्रफल क्या होता है वृत्त है, तो वृत्त का फार्मूला क्या होता है पाई आर स्क्वायर होता है। यहाँ पे कितना है नाइन पाई, तो नाइन पाई रखेंगे, यहाँ पे पाई आर स्क्वायर है। देखिए पाई से पाई कट जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा नाइन आर स्क्वायर. दोनों पक्षों का क्या करेंगे कर ही लेंगे, ले लीजिए। यहाँ पे नौ का वर्गमूल कितना होता है तीन, यहाँ पे आर हो जाएगा, तो आर का मान कितना आया आपका तीन हुआ। लेकिन यहाँ पे आंसर पूछा उसके आधार का व्यास कितना होगा, तो देखिए व्यास बराबर क्या होता है आपका, व्यास बराबर होता है दो गुणे त्रिज्या, ठीक है, तो दो गुणे त्रिज्या का मान कितना है तीन, तो तीन दूना के छः, ठीक है, कितना आ जाएगा छः सेंटीमीटर। यहाँ पे ऑप्शन में देखिए छः सेंटीमीटर कहाँ पे लिखा है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे जब ऑप्शन में देखेंगे तो डी वाला ऑप्शन आपके क्या हो जाएगा सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि बिंदु तीन कामा चार की वाई अक्ष से दूरी होगी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पूछा है वाई अक्ष से दूरी, तो जब फ्रेंड्स आपका वाई अक्ष से पूछता है तो इसमें यक्स वाला मान बताना होता है। तो देखिए ये यक्स होता है और ये वाई होता है। जब वाई अक्ष से दूरी पूछता है तो यक्स का मान बताते हैं, ठीक है। तो इसमें सही जवाब क्या हो जाएगा, देखिए यक्स का मान कितना है तीन, तो इसमें आपका राइट आंसर तीन होगा। लेकिन यहाँ पे आप एक चीज़ और याद रखिएगा कि लेकिन यहीं पे पूछता है यक्स अक्ष से दूरी कितना होता है, तो आपका वाई वाला मान बताना पड़ता, ठीक है। तो यहाँ पे दो कंसेप्ट ये आपके बोर्ड के एग्जाम बहुत पूछता है फ्रेंड्स, वाई अक्ष से दूरी, यक्स अक्ष से दूरी। यदि यक्स अक्ष से पूछता है तो आपका वाई वाला मान बताएंगे, यदि वाई अक्ष से पूछता है तो यक्स का मान बताते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। आपके सामने अगला प्रश्न है कि यदि तीन काट ए बराबर चार तो सेक ए का मान होगा। देखिए फ्रेंड्स ये आपके बोर्ड के एग्जाम में ये वाला प्रश्न आ चुका है कि तीन काट ए बराबर चार तो सेक ए का मान ज्ञात कीजिए। तभी ऊपर आपको टेन ए और साइन ए का सवाल बताया है। पहला प्रश्न आपका देखिए यहाँ पे आपका दिया है कि तीन काट ए बराबर कितना दिया है चार। यहाँ पहले काट ए का मान ज्ञात कीजिए। पहले क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ से काट ए का मान ज्ञात करेंगे तो चार यहाँ पे लिखा है, तीन को पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा चार बटा के तीन होगा, ठीक है। यहाँ पे काट ए बराबर कितना होता है, यानी फार्मूला काट ए का क्या होगा आपका, काट ए का फार्मूला हो जाएगा आधार बटा के लंब होता है, ठीक है। और काट ए का मान कितना दिया है चार बटा के तीन, तो यहाँ पे आधार हुआ चार और लंब कितना हुआ तीन, तब पाइथागोरस प्रमेय लगा दीजिए, यानी कर्ण का स्क्वायर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। कर्ण का स्क्वायर देखिए, कर्ण का स्क्वायर आधार कितना है चार है, चार का स्क्वायर प्लस तीन की तीन का स्क्वायर, देखिए चार चौको सोलह तितली के नौ, कितना हो जाएगा पच्चीस, यानी कर्ण का स्क्वायर का मान कितना आया, देखिए कर्ण का स्क्वायर का मान आ गया आपका पच्चीस। अब क्या करें, फिर दोनों पक्षों का रूट ले लीजिए, दोनों पक्षों का रूट लेंगे तो कर्ण बराबर कितना आ जाएगा आपका, कर्ण बराबर आ जाएगा पाँच। कर्ण का मान जब पाँच आया फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपको देखिए सवाल में बताना क्या है कि सेक ए का मान बताना, और सेक ए का फार्मूला क्या होता है, देखिए सेक ए का फार्मूला आपका होता है कक्का बट सॉरी दोस्तों कर्ण बटा के आधार होता है। देखिए कर्ण कितना है यहाँ पे, कर्ण आया है पाँच, आधार कितना आया आपका, देखिए आधार आपका है चार, तो पाँच बटा के चार इसका आंसर होगा। तो चलिए इसमें देखते हैं ऑप्शन में कौन सा सही है, पाँच बटा के चार कहाँ पे है, देखिए फ्रेंड्स पाँच बटा के चार आपका बी वाला ऑप्शन सही है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार के प्रश्नों को आप इसी प्रकार निकालिएगा और हल करके तब ऑप्शन का ट्रिक लगाइएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से कह रहा है कि एक से नौ तक प्राकृतिक संख्याओं का समांतर माध्य होगा। यहाँ पे आपको क्या पूछा है, समांतर माध्य प्राकृतिक संख्याओं का। तो देखिए यहाँ समांतर माध्य एक से लेकर नौ तक प्राकृतिक संख्या लिखिए, एक से लेकर नौ तक। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यह क्या हो जाएगा आपका प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक संख्या देखिए समांतर माध्य बराबर फार्मूला होता है समांतर माध्य वाला फार्मूला होता है कि सभी पदों का योग बटा के पदों की संख्या, यानी कि इस सभी को जोड़ लीजिए। चलिए जोड़ते हैं, देखिए एक और दो तीन, तीन तीन छः, छः चार दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस में सात जोड़ेंगे अट्ठाईस, अट्ठाईस में आठ जोड़ेंगे छत्तीस, छत्तीस में नौ जोड़ेंगे पैंतालीस, यानी टोटल योग करेंगे कितना होगा सभी संख्याओं का पैंतालीस। और इसमें पदों की संख्या यानी कितनी संख्या है, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ है तो नौ का इसमें भाग दे दीजिए, नौ पचे पैंतालीस। तो इसका समांतर माध्य फ्रेंड्स क्या आएगा, पाँच होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं कि इसमें पाँच कहाँ पे दिया है। देखिए इसमें पाँच आपका दिया है बी वाला ऑप्शन। तो एक से नौ तक प्राकृतिक संख्याओं का समांतर माध्य कितना होता है, पाँच होता है। तो इस प्रकार से प्रश्नों को लगाते हैं फ्रेंड्स। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि निम्न में से कौन सा सअभाज्य संख्या के एक युग में, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान दीजिए, सअभाज्य का मतलब होता है जो यहाँ पे दो संख्या दिया होता है उसका आपका एच सी एफ कितना आना चाहिए, एच सी एफ, इन दोनों संख्याओं की एच सी एफ एक होगा, ठीक है। यदि जिसका एच सी एफ क्या होगा, एक होगा, तो क्या हो जाएगा आपका सअभाज्य संख्या होगा। तो देखिए यहाँ पे आपका चौदह और पैंतीस का एच सी एफ निकालेंगे तो आपका सात हो जाएगा, इसलिए कि देखिए सात से संख्या ये भी कटेगा, सात से ये भी कटेगा, इसलिए इसका एच सी एफ सात होगा। इकतीस और तिरानवे का देखेंगे तो इकतीस से तीन बार में डायरेक्ट चला जाएगा, तीन एक तीन, तीन तीन एक कट जा रहा है तीन से, तो इसका मतलब हुआ इसका एच सी एफ तीन होगा। बत्तीस का देखेंगे तो इसका एच सी एफ दो होगा, इसलिए कि दो से ये भी कट रहा है, दो से ये भी कट रहा है, तो एच सी एफ। तो देखिए अट्ठारह और पच्चीस का जब एच सी एफ निकालेंगे आप तो इसका एच सी एफ एक होगा। एच सी एफ निकालना आप सभी को फ्रेंड्स पता होगा कि देखिए अट्ठारह और पैंतीस दिया है तो छोटी संख्या की बड़ी संख्या हम क्या करते हैं, भाग देते हैं। चलिए देख सिखा देते हैं आपको। देखिए अट्ठारह का यह अट्ठारह, पंद्रह में साठ के साथ सत्रह हो जाएगा, सत्रह का भाग अट्ठारह में देंगे, सत्रह के हम सत्रह, आठ में सात गया एक, यानी कि देखिए अभी एक का भाग सत्रह में देंगे तो सत्रह ही बार में जाएंगे, तो यहाँ पे एच सी एफ इसका कितना होगा, एच सी एफ एक हुआ। और जिस दोनों संख्याओं का एच सी एफ एक आता है उस वही दोनों क्या होते हैं संख्या एक दूसरे के सअभाज्य होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका, बी होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि यक्स टेन पैंतालीस अंश का साठ अंश बराबर साइन साठ अंश काट साठ अंश, तो यक्स का मान यहाँ पे आपको ज्ञात करना है। तो चलिए फ्रेंड्स पहले इस प्रश्न को हम लिख लेते हैं और देखते हैं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिख के आपको बताते हैं कि कितना इसका होगा। ठीक है, यहाँ पे कितना है आपका, देखिए साइन साठ है और काट साठ अंश। ठीक है, चलिए देखिए इस सवाल को आपको समझाते हैं। यहाँ पे यहाँ यक्स का मान ज्ञात करना है, तो देखिए यक्स गुणे टेन पैंतालीस अंश का मान फ्रेंड्स कितना होता है, तो आपको पता होगा टेन पैंतालीस अंश का मान होता है एक। का साठ अंश का मान कितना होता है फ्रेंड्स, इसका मान होता है करड़ी में तीन बटा के, सॉरी दोस्तों एक बटा के दो होता है। साइन साठ अंश का मान कितना होता है, करड़ी में तीन बटा के दो होता है। काट साठ अंश का मान कितना होता है फ्रेंड्स, तो एक बटा के करड़ी में तीन होता है। अब इसी को हल कर लीजिए। देखिए करड़ी तीन से करड़ी तीन कट जाएगा आपका, यक्स देखिए एक के एक में गुणा करेंगे एक और दो का करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक बटा के दो होगा। यहाँ पे कितना होगा, एक बटा के दो होगा, ठीक है। अब देखिए यक्स का मान ज्ञात करना है, देखिए एक बटा के दो ये इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो पलट जाता है, दो बटा के एक हो जाएगा, कट जाएगा तो कितना मान आ जाएगा, एक आएगा, यानी यक्स का मान कितना होगा फ्रेंड्स, एक। तो इस प्रकार से प्रश्नों को आप हल भी करके तभी ऑप्शन लगाइएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो देखिए इसमें से ऑप्शन देखते हैं, तो इसमें से जब ऑप्शन देख रहे हैं तो ये पहला वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा। तो नौवें का आपका पहला वाला राइट आंसर है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। बिंदु तीन कमा चार के मूल बिंदु से दूरी। देखिए फ्रेंड्स जब मूल बिंदु से दूरी पूछता है, यहाँ पे मूल बिंदु से डायरेक्ट याद रखिए, मूल बिंदु, ठीक है, मूल बिंदु से दूरी, मूल बिंदु से दूरी पूछता है। देखिए फार्मूला क्या होता है, करड़ी में यक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए कि आपको बिंदु दिया है तीन कमा चार, यानी क्या करेंगे, देखिए ये यक्स का मान होता है, ये वाई का मान होता है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, यक्स का स्क्वायर, देखिए यहाँ पे यक्स का स्क्वायर मतलब कितना का, तीन का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे लेंगे आप तीन का स्क्वायर प्लस वाई की जगह पे कितना है फ्रेंड्स, वाई की जगह पे चार है, तो यहाँ पे चार ले लेंगे, यानी चार का स्क्वायर कर लेंगे। देखिए तीन का स्क्वायर कितना होगा, नौ होगा, और चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सोलह। अब इसको थोड़ा जोड़ लीजिए, पच्चीस होगा, पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है, पाँच, यानी कि मूल बिंदु से दूरी कितना होगा, पाँच इकाई होगा। तो इसका सही जवाब देखते हैं फ्रेंड्स क्या होगा, तो इसमें आपका ऑप्शन बी वाला सही है कि बिंदु तीन कमा चार की मूल बिंदु से जो दूरी है कितना है, पाँच इकाई है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। आपके सामने अगला सवाल है, देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, इस, इस प्रकार के सवाल हर साल बोर्ड के एग्जाम में आपके सवाल आते रहते हैं। देखिए बहुत ज़्यादा सिंपल सवाल है फ्रेंड्स, देखिए कैसे क्या करना है इसमें। चित्र में त्रिभुज एबीसी के आधार बीसी के समांतर है, यानी ये इसके समांतर है, ठीक है। रेखाखंड पी क्यू खींचा गया है, यदि पी क्यू संबंध है बी सी, यानी पी क्यू और बी सी का संबंध दिया है, यानी कि ये एक दिया है तो ये तीन दिया है, यानी पी क्यू संबंध बी सी का मतलब क्या हुआ, देखिए यहीं पे इसको समझा देते हैं आपको कि पी क्यू बटा के बी सी बटा कितना हो जाएगा, एक बटा के तीन, यही अनुपात होता है, ठीक है। है तो ए पी और पी बी का अनुपात होगा। देखिए ए पी और पी बी, देखिए ए पी कहाँ है, ए पी और पी बी, पी बी का अनुपात देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पूछ दिया है, ए पी और पी बी का अनुपात देखिए फ्रेंड्स पूछा है, ठीक है। यहाँ पे आप क्या कीजिए कि यहाँ पे ए पी और पी बी ना करके आप क्या कीजिए कि ए पी और ए बी कर लीजिए। यहाँ पे क्या फ्रेंड्स होगा, ए बी होगा, ठीक है। देखिए ए बी, अब इसमें देखते हैं फ्रेंड्स क्या होगा आपका कि इसमें जो होता है कि इसमें भुजाओं का अनुपात जो होता है, समरूप त्रिभुज होते हैं तो उसमें भुजाओं का अनुपात क्या होता है, बराबर होता है। तो इसमें देखिए आप भुजाओं का अनुपात मतलब ए पी बटा के क्या होगा, ए बी, ये ए पी बटा के पूरा ए बी बराबर, इसी तरह यहाँ पे होगा ए क्यू बटा के ए सी होता है, और इसी प्रकार क्या होता है पी क्यू बटा के बी सी होता है, भुजाओं का अनुपात। तो यहाँ पे पी क्यू और बी सी का मान दिया है कितना, पी क्यू और बी सी का मान दिया है एक बटा के तीन, कितना दिया है एक बटा के तीन दिया है। तो इसी प्रकार ए पी बटा के, देखिए ए पी बटा के ए बी का मान कितना होगा, ये तीनों मान बराबर, ये मान और इसका मान, इस भुजाओं का मान अनुपात बराबर होंगे। इसी तरह ए पी और ए बी का अनुपात भी एक बटा के तीन आएगा। तो इसका मतलब देखिए ए पी बटा के ए बी का मान कितना हो जाएगा एक बटा के तीन, इस अनुपात में लिखना रहेगा तो एक संबंध है तीन लिखेंगे। और इसमें ऑप्शन देखिए कौन सा सही है आपका, बी वाला राइट आंसर है। इस प्रकार से सवाल को यहाँ पे लगाते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये जो प्रश्न लिया गया है आपके पेपर में आ चुका है अभी तक, ठीक है, और जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स है, इस कंसेप्ट को आप सीख लीजिएगा, जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगा। देखिए इसमें पूछा है पी के निर्देशांक पूछा है, देखिए ये चित्र दिया है, इसमें पी का निर्देशांक पूछा है। तो यहाँ पे पता होना चाहिए जब यक्स अक्ष के इधर आते हैं तो माइनस होता है, वाई अक्ष के नीचे जाते हैं तो माइनस में मान होता है। यहाँ पे देखिए आप जब देखेंगे तो पहले ये पता होगा निर्देशांक लिखते समय हमेशा आपको कैसे लिखना पड़ता है, यक्स का वाई लिखना पड़ता है, यानी यक्स वाले मान को पहले और वाई वाले मान को बाद में। यहाँ पे यक्स का मान कितना है तीन है, तो पहले तीन लिखेंगे, फिर वाई का मान कितना है दो है तो दो लिखेंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए तीन का मान दो आंसर नहीं होगा, यहाँ पे आंसर क्या होगा आपका कि इधर जब जाते हैं तो माइनस लेते हैं तो माइनस दो हो जाएगा, माइनस तीन होगा, जब नीचे का मान लेते हैं यहाँ पे तो माइनस दो हो जाएगा। तो ये देखिए अब ये सही जवाब होगा माइनस तीन का माइनस दो। अब इसमें खोजेंगे ऑप्शन में कहाँ है, देखिए तीन दो तीन दो सब जगह दे, दे, देखें, लेकिन यहाँ पे देखें माइनस तीन माइनस दो कहाँ पे लिखा है, माइनस तीन और माइनस दो यहाँ पे लिखा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा माइनस तीन का माइनस दो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके लिए बारह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हल करवाए हैं और ये आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सभी प्रश्न फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इन सभी प्रश्नों को आप ध्यान से पढ़ें और समझें। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।